नमस्कार दोस्तों हमने देखा है कि जनरली बहुत से लोगों के घर में ये देखने को मिलता है कि किसी की घर में तो बहुत सारा धन सम्रिद्धी होती है और किसी के घर में बहुत आर्थिक तंगी होती है तो इनके भी कई कारण हो सकते हैं जो हमें त्याक नहीं होते हैं और ह हम से चोटी-चोटी भूले हो जाती हैं जिसके कारण हम इसका हमें खामियाजब उकतना पड़ता है। दोस्तों जदली हमने देखा है कि बहुत से लोग डेली नहीं नहाते हैं। हफते में एक दिन नहा लिए और छे दिन वो बिना नाहिद होई रहते हैं। वही कपड़े रिपीटिचन में पहनते हैं जो उन्होंने कल पहने हैं या एक दो दिन पहले पहने हैं। बहुत से लोग ऐसे भी हो देखे गए हैं। कपड़े पहन लेंगे और पर्फ्यूम लगा लेंगे और डियोडरेंट लगा लेंगे सब कुछ करनेंगे। लेकिन डेली नहीं नहाते हैं। दोस्तों यह बहुत गलत है। और जो लोग नहाते ही नहीं हैं। उस घर में कलेश, लड़ाई, चगड़े, गरीबी आती ही आती है। रोज नहाना, रोज शुद्र कपड़ा पहनना, रहन सेंट पर भी अपने चीजों का प्रभाव पढ़ता है। लेली नहाना चाहिए उनको उनको शुद्र रहना चाहिए। इससे घर में इसका भी प्रभाव घर के और घर के सदश्चिक पर बहुत गहरा पढ़ता है।